हेलो फ्रेंड्स के वो चीजव को क्या सव हैं चैली बताते हैं पहली चीज आवला चबाने से दो क Our consent of ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी दरसल आवला गलास साफ करने के लिए बहुत अच्छी चीज है और इसे चबा कर खाने से आपके बच्चे की आवाज साफ होगी जिससे की वो तुतलाएगा नहीं दूसरी चीज बादाम और काली मिर्च इसके लिए आपको बादाम के साथ टुकड़े लेने हैं और उतनी ही मात्रा में काली मिर्च को पीस कर एक चटनी जैसा पेस्ट तयार करना है इसके बाद इसमें आपको थोड़ी मात्रा में शेहद को मिलाना है इन तीनों चीजों से बने पेस्ट को बच्चे को चटाने से बच्चे का दुतलाना दूर होगा इसके अरावा बच्चे को तीन काली मिर्च के दाने मुँ में रखकर धीरे धीरे चापाने के लिए दीजे ऐसा करने से बच्चे के अवाज साफ होगी और बच्चे का हकलाना भी दूर होगा तीसरी चीज चुवारे सोने से पहले एक गिलास दूद में चुवारे को उबाल कर बच्चे को देने से भी काफी फायदा मिलेगा इसे पिलाने से बच्चे के अवाज साफ होगी ही और बच्चा वर्स को क्लियर भी बोलने लगेगा चौटे चीज अदरक और शहद बच्चे में तुतलानी की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए एक चमच अदरक के रस में एक चमच शहद मिलाकर इसे बच्चे को चटाएं इस पेस्ट को चाटने से भी बच्चे की तुतलाहट जल्द ही दूर हो जाएगी और पांचवी चीज सौफ खानी के बाद अक्सर खाई जाने वाली सौफ भी बच्चे की इस परिशानी को दूर कर सकती है रोजाना सूने से पहले एक गिलास पानी में 5 ग्राम सौफ को थोड़ा कूट कर उबाले और जब ये पानी उबलकर आधा रह जाए तब उसमें 50 ग्राम मिश्री का चूरा और 500 ग्राम गाई का दूर मिलाए और इसे रोजाना देने से भी आपके बच्चे का तुतलाहट पन दूर हो जाएगा हमें उमीद है कि हमारे बताएं इन घरेलू टिप्स से आपके बच्चे की तुतलान की प्राब्लम जल से जल दूर हो जाएगी आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताईएगा